हलो फ्रेंड्स यहां पर हम सदर बजार से जो समान लाय थे करिद के तो इसको हम दिखा रहे हैं और आपको बता रहे हैं कौन कितने में लिया क्या-क्या तो फ्रेंड्स यह था एक कुहू के लिए कुड़ती तो यह मुझे 200 की मिली और कफी हलका कपड़ा था घर्मी में पहन लाइक और अच्छा भी लग रहा था और इसका लाइट वेट था तो बहुत भी बढ़िया था तीसलिए मैंने इसको ले लिया और यह है रुद्रांस के लिए तो उनके की ले लेते हैं रुद्रांस के लिए एक पैंट और एक जीन्स तो सौरी पैंट और जीन्स दोनों बोल रहे हैं तो फ्रेंट यह टीशर्ट है और एक पैंट है तो वही मैं सोच रही हूं मैं क्या बोल रही हूं तो फिर यह भी मुझे काफी मतलब अच्छिदा में मिल गया टीशर्ट मुझे सो रुपए की मिली और पैंट इनका डेड़ सो कमिला तो इसको भी मैंने ले लिया और काफी पसंद आया बच्चों को फिर उसके बाद यह बहन के बेटे के लिए मैंने लिया यह सिट दो गर्मियों में पहनने के लिए और बाकी मैंने एक और पहले भी लिया था रखे हैं तो थोड़ा मतलब जीन्स का पैंट और टीशर तो यह मुझे डेड़ सो में दोनों मिल गया फिर उसके बाद मैं दिखाती हूं मैंने अपने लिए एक चपल खरी दी है तो अच्छा लग रहा था तो पती दियो बोले कि ले लो अच्छा है और यह मुझे मिल गया डेड़ सो में और काफी मतलब मुझे ब्लैक कलर में काफी पसंद है तो इसलिए मैं ले लिया और फिर उसके बाद यह सूज मैंने को के लिए लिया कही मतलब इसे बाहर आने जाने के लिए तो वहां पर काफी उची दामे बड़ियां-बड़ियां मिल जाता है और अगर जो मिल रहा है अगर साल दो साल चल जाए तब भी पैस और उसके बाद उनका मैं एक ले आई इसकूल का खरीद के सूज इसकूल वाला भी उनका थोड़ा फट गया था तो मैंने का ले लेती हूं तो यह भी मुझे 170 रुपए में मिल गया और काफी मतलब ठीक ठाक मिल गया और फिर उसके बाद मैंने एक किलो आम ले लिया था त तो दो किलो तरबूज था फिर उसके बाद उरेंज मैंने ले लिया तो आरेंज भी 20 रुपै किलो के हिसाब से दे रहा था तो मैंने 1,5 किलो आरेंज ले लिया तो यही था छोटा मोटा सौपिंग और बाकी थोड़ा बस ऐसे ही छोटे-छोटे 2-4 समान ले लिए थे अप पसंद आई हो तो लाइक करना फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पूर वाचिंग फ्रेंड्स बाई बाई अपना और अपनों का ख्याल रखना मिलते हैं फिर जल्दी ही